हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ retailer thinking vs operator thinking. मतलब कि रिटेलर मतलब कॉमन पीपल किस तरह से सोचते हैं और जो प्रो ट्रेडर होते हैं या फिर आप बोल सकते हो जिनको एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत हो जाता है, साल दो साल तीन साल का, वो किस तरह से सोचते हैं मार्केट में। तो वो मैं आपको लाइव एग्जाम्पल चार्ट पे दिखाऊंगा। साथ ही साथ उस तरह का आपको थिंकिंग कैसे प्रैक्टिस करना है, कैसे लेके आना है, कैसे डेवलप करना है खुद के अंदर, वो भी मैं आपको बताऊंगा। कॉमन पब्लिक होती है जो 90% जनरल लोग होते हैं, वो किस तरह से ट्रेड करते हैं और किस तरह से उनकी थिंकिंग होती है। सिंपल सा इस तरह से आप देखेंगे तो यहाँ पे एक स्विंग है और यहाँ से इस तरह से वो रेजिस्टेंस मार्क कर लेते हैं। लेकिन जो थोड़े से स्मार्ट ट्रेडर होते हैं, अब ये नेक्स्ट टाइम जब भी कॉमन पब्लिक होगी वो क्या करेगी, सिंपल यहाँ पे जब इस लाइन पे आएगा तो वो सेल साइड का ट्रेड लेने का इंतज़ार करेगी, सिंपल सा। लेकिन जो ऑपरेटर्स होते हैं वो किस तरह से काम करते हैं पता है, जब ऑपरेटर को अगर सेल साइड जाना है तो वो एक्चुअल में इस लाइन को टच होने ही नहीं देता है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि एग्जैक्टली इस तरह से यहाँ तक आया, लेकिन फिर यहीं से घूम गया। यहाँ पे क्यों नहीं आया? तो यहाँ पे इसलिए नहीं आया कि अगर यहाँ पे आ जाता तो कॉमन पब्लिक होती है जो रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट मार्क करके रखती है, अगर वहाँ पे सिंपल से यहाँ पे अगर आता तो simple common public sell side का एंट्री ले लेते। बट यहाँ पे जो ऑपरेटर्स है वो यहाँ पे उससे 150 पॉइंट पहले ही मार्केट रिवर्स हो जाता है, जिससे जो कॉमन पब्लिक होती है कि सपोर्ट पे आएगा तब बाय करेंगे, रेजिस्टेंस पे आएगा तो सेल करेंगे। तो जिससे जो नॉर्मल रिटेलर्स होते हैं वो यहाँ पे अपना पोजीशन ही क्रिएट नहीं कर पाते हैं और जो सारे लोग हैं वो सब बाय बाय होंगे तो अपोजिट साइड उनको आराम से फुल क्वांटिटी मिल जाता है ऑपरेटर को और वो अपना पोजीशंस बना पाते हैं। तो ये सिंपल सा साइकोलॉजी है। तो जब भी आप ट्रेड ले रहे हो या फिर ट्रेड कर रहे हो या फिर आप ट्रेड करने वाला हो तो कम से कम एक बार आपको ये ज़रूर सोचना चाहिए कि रिटेलर अभी मेजोरिटी ऑफ रिटेलर्स या फिर मैक्सिमम रिटेलर्स या मैक्सिमम कॉमन पीपल्स अभी कौन से साइड होंगे और वो लोग क्या सोच रहे होंगे। तो ये ये चीज़ आपको ज़रूर सोचना है, क्योंकि अगर रिटेलर्स एक बार वहाँ पे एंट्री कर गए, मैक्सिमम रिटेलर्स की बात कर रहा हूँ, कोई भी एक दो पर लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे लोग काफ़ी ज़्यादा लोग एंटर कर लेते तो ये इस तरह का मार्केट नीचे फॉल नहीं करता, फिर हो सकता है उनको निकाल देता तो फिर आता। तो इस तरह का जब भी बिहेवियर होता है तो आपको ये ध्यान में रखना है कि नहीं, रिटेलर्स अगर एंटर करेंगे तो मार्केट मूव नहीं करेगा, रिटेलर्स एंटर नहीं करेंगे तो ही मार्केट मूव करेगा। सिंपल और भी एग्जांपल की बात करें तो ये देखिए, अब यहाँ पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, इस तरह से सपोर्ट ले ऊपर गया। अब यहाँ पे एग्जैक्ट सपोर्ट पे, ये देखिए यहाँ पे कितना सपोर्ट लिया है, दो तीन बार यहाँ पे आया, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, इस तरह से आपको क्या मोमेंटम कुछ देखने को मिल रहा है, बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। ये देखिए एग्जैक्ट इस लाइन पे आया ही नहीं, वो थोड़े से ऊपर से ही घूम गया है, या फिर अगर आता तो इस तरह से टच करके इस तरह से क्विकली चला जाता है, क्योंकि जब भी सपोर्ट लेना होता है मार्केट को तो आते ही इस तरह से चला जाएगा, या फिर उससे पहले ही रिवर्स हो जाएगा। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो मैक्सिमम लोग होते हैं वो सपोर्ट पे बाय करते हैं और रेजिस्टेंस पे सेल करते हैं। तो ऐसे में अगर वो क्वांटिटी को बाय कर लेंगे तो फिर ऑपरेटर को अपनी जो फुल क्वांटिटी उनको नहीं मिलेगी, इसीलिए ऐसा होता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो सिंपल क्या होता है, इस तरह से मार्केट जाएगा, सपोर्ट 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 सपोर्ट। अब मुझे बताओ कि इतने यहाँ पे तीन से चार दिन मार्केट इस तरह से इस तरह से रहा हुआ, देन फिर अगले दिन ब्रेकआउट दिया, फिर मार्केट यहाँ पे नीचे डायरेक्टली इस तरह से आ गया। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे भी इस तरह से सपोर्ट जैसा बताया, ये तो पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है तो आपको नहीं दिख रहा होगा अच्छे से, जब आप छोटे टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको दिखेगा। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ छोटे से टाइम फ्रेम में ये किस तरह से काम करता है। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए जाने के जैसा बताया, एग्जैक्ट सपोर्ट पे आ रहा है। अगर मार्केट को रिवर्स होना होता तो यहाँ से ये रिवर्स हो सकता है, या फिर आते ही इस तरह से ऊपर चला जाता, आने के बाद दोबारा इसको सपोर्ट पे आने की कोई भी ज़रूरत नहीं था। तो इससे ये पता चलता है कि मेजोरिटी ऑफ जो पीपल्स होंगे वो सपोर्ट समझ के यहाँ पे बाय करेंगे और मार्केट इस तरह से नीचे जा सकता है। एंट्री कैसे लेना है, क्या करना है, उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं आपको वो चीज़ें बताता हूँ कि जब भी आप ट्रेड लें तो एक्चुअल में आपको थिंकिंग पता चले कि रिटेलर्स अभी क्या सोच रहे होंगे, कॉमन पीपल्स क्या सोच रहे होंगे, बच्चे बच्चे को कौन सा जोन अच्छे से क्लियर दिख रहा है। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये बहुत अच्छा से। अब मुझे बताओ कि ये वाला जो जोन है कितना परफेक्ट जोन है रिटेलर्स वास्ते, कॉमन पीपल्स वास्ते। क्यों मैं आपको बता रहा हूँ। थोड़ा सा पीछे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, बहुत अच्छा से सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया। अगर मुझे बताइए कि अगर फाइव टाइम कोई जोन को अगर रिस्पेक्ट मिल रहा है, पांच बार टेस्टेड हो गया है जोन को, अब यहाँ पे क्या हुआ है, डायरेक्टली इस तरह से यहाँ पे सपोर्ट लेग ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। अब मुझे बताओ कि अगर ये जोन इतना अच्छा से यहाँ पे सपोर्ट है, अब क्या होगा, रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट करेगा। तो मेजोरिटी ऑफ लोग क्या करेंगे, उनको पता है कि पहले जब भी अब इस तरह से सपोर्ट रहता है, सपोर्ट रहता है, सपोर्ट रहता है, ब्रेक करता है, फिर वो क्या करेगा, रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो यहाँ पे लोग सेल करेंगे ना आराम से, रेड कैंडल बन गया, इस तरह का शूटिंग स्टार बना देगा। ये देखिए बहुत अच्छा से जाकि सबको यहाँ पे एंट्री देगा, ऐसा नहीं कि यहाँ पे कुछ ही लोगों को वो एंट्री मिलेगा, सबको एंट्री मिलेगा। यहाँ पे ये देखिए नीचे इतना नीचे आ गया, यहाँ पे भी कुछ लोग मार कर रखे होंगे। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोग एंट्री करने के बाद मैक्सिमम जब यहाँ पे स्टॉप लॉसेस अवेलेबल हो जाता है, जितना क्वांटिटी ऑपरेटर को बाय करना होता है उनको पता लग जाता है कि हाँ इतना क्वांटिटी यहाँ पे अवेलेबल है, तभी इस तरह से मार्केट जो ऊपर साइड चला जाता है। और ये चीज़ें ऑपरेटर को अच्छे से दिख जाता है। क्यों दिख जाता है? क्योंकि उनके पास होते हैं सिस्टम, एल्गो, बड़े-बड़े कंप्यूटराइज्ड मेथड, तो ये सब होते हैं उनके पास। लेकिन जो जनरल पब्लिक होती है वो किस तरह से बाय करते हैं कि नहीं ये सपोर्ट था, अब ब्रेक हो गया, अब रेजिस्टेंस का रिएक्ट करेगा, लोग यहाँ पे सेल करेंगे और वो उस तरह से क्वांटिटी सारा बाय कर लेते हैं ऑपरेटर। तो इस तरह से मार्केट में यहाँ पे काम होता है, जो कि नॉर्मल पीपल जिस तरह से सोचते हैं उनकी अपोजिट ही ऑपरेटर या फिर आप बोल सकते हो कि बड़े जो प्लेयर हैं वो सोचते हैं। जैसे कि जो नॉर्मल पीपल्स होंगे क्या यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, अब यहाँ पे इस तरह से रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट होगा, लोहर को यहाँ पे बाई साइड जाएंगे, उनको इस तरह से ट्रैप कर दिया, फिर यहाँ पे इस तरह से मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया, इस तरह से नीचे आ गया, तो यहाँ पे हर कोई सेल करेगा, सिंपल है। अब हर कोई जब सेल करेगा, मल्टीपल टाइम टेस्टेड जोन है, और फिर से जब इसी जोन पे आएगा तो रेड कैंडल देख के हर कोई क्या करेगा, सिंपल सा बाय कर, सेल करेंगे कॉमन पीपल्स, और मार्केट इस तरह से ऊपर जाएगा। अब यहाँ पे इतना नीचे यहाँ पे आज क्यों नहीं आया, क्यों नहीं आया? क्योंकि ऑपरेटर को जितनी क्वांटिटी चाहिए थी अपोजिट उनको क्वांटिटी मिलने के बाद इस तरह से मार्केट सिंपल सा चला जाएगा। इसीलिए आपको हर बार अलग-अलग बिहेवियर वगैरह देखने को मिलता है। तो इस तरह से आपको कभी भी सोचना है कि जो नॉर्मल पीपल होंगे, रिटेलर होंगे, वो किस तरह से सोच रहे होंगे और ऑपरेटर को क्या चाहिए, एक्चुअल में उसको क्या चाहिए। उनको क्वांटिटी चाहिए जो कि अपोजिट साइड पे अवेलेबल होगा, तभी वो लोग बाय करेंगे। आपको I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा कि रिटेलर्स और ऑपरेटर किस तरह का यहाँ पे गेम खेलते हैं और किस तरह से वो लोग ट्रेड प्लान करते हैं या फिर अपोजिट कैसे ट्रेड लेते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।